Hello friends, my name is CA Rajni Aggarwal. मैं एकदम ठीक हूँ, आप लोग कैसे हो? I know आप में से बहुत सारे बच्चों के एग्ज़ाम्स दिसंबर में हैं एंड आप लोग मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। So all the very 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 best for your exam. Please ऐसे ही मन लगा के पढ़ाई करो because बहुत कम टाइम बचा है। इस समय जो आप पढ़ाई करोगे ना, वही आपके पेपर में सबसे ज़्यादा काम आएगी। तो अपार्ट फ्रॉम that, मैं आप लोगों को कुछ बातें बताना चाह रही थी। जैसे अभी मैंने रिसेंटली ना ग्रांट थॉर्टन में असाइनमेंट बेसिस पे जॉब करी थी फॉर टू मंथ्स के लिए, जहाँ पे मेरा जो असाइनमेंट था वो स्टैट Audit था। मुझे स्टैट Audit करनी थी एनजीओ की और ट्रस्ट की। एंड मैंने वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें सीखी कि एक्चुअली में बिग फोर के अंदर स्टैट Audit किस तरीके से होता है, उनका तरीका क्या होता है और क्या-क्या वर्किंग पेपर्स होते हैं। Because you know जब हम स्मॉल फर्म में काम करते हैं और बिग फोर में काम करते हैं तो कुछ चीज़ों में तो बिल्कुल ही चीज़ें चेंज होती है कि Audit किस तरीके से होगा। तो मुझे ऐसा लगा कि जब मैंने बिग फोर में ज्वाइन नहीं करा था तो मुझे भी समझ, मतलब मैं हमेशा से चाहती थी कि काश you know कोई एक ऐसी वीडियो आए जो हमें बता सके कि बेसिकली बिग फोर में Audit करते कैसे हैं, उनके प्रोसीजर क्या-क्या होते हैं, हमारे को थोड़ी सी नॉलेज मिले। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस गेन करा ग्रांट थॉर्टन के असाइनमेंट से, तो मुझे वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। तो मैं सोच रही थी कि you know हम लोग एक, मैं एक सीरीज़ स्टार्ट करती हूँ जिसमें मैं आपको सारी चीज़ें बताऊँगी जो जो मैंने वहाँ से सीखी। एंड उसके अंदर you know बहुत सारे स्टैट Audit प्रोफाइल से रिलेटेड क्वेश्चंस भी होंगे जो जनरली इंटरव्यू के अंदर पूछे जाते हैं। तो अगर हमें उसकी नॉलेज होगी तो अगर आगे जाके हम कहीं इंटरव्यू देते हैं किसी बिग फोर में तो वहाँ पे भी वो हमें हेल्प करेगा। और अगर हमारे को पहले से ही काफ़ी सारी चीज़ें पता होगी कि बिग फोर्स में Audit कैसे होता है तो वो हमारे को जॉब मिलने में भी हमारे को थोड़ा सा इजी रहेगा। तो मैं सोच, तो मैं आपको सारी items, balance sheet items, profit and loss item, हर एक आइटम के बारे में बताऊंगी कि मैंने क्या सीखा, कि बेसिकली वो Audit कैसे करते हैं। तो आप लोग मुझे बताओ कि क्या मुझे बनानी चाहिए और आप लोग सपोर्ट करोगे तो मैं सोच रही थी ये एक लेकर आऊँ। तो मुझे आपका फीडबैक चाहिए because आपके फीडबैक से ही मुझे पता चलेगा कि आपको इस चीज़ की ज़रूरत है या नहीं है। सो प्लीज़ लाइक या कमेंट करके आप बताइएगा कि आप ये चाहते हैं कि ये सीरीज़ स्टार्ट हो, तो मैं जल्दी से जल्दी ये सीरीज़ स्टार्ट करूँगी और आपको प्रॉपर नॉलेज दूंगी कि आखिरकार एक्चुअली में बिग फोर में Audit कैसे होता है। एंड अगर पॉसिबल हो पाएगा तो मैं आप लोगों के साथ वर्किंग पेपर्स भी शेयर करूंगी कि हम वर्किंग पेपर्स में काम कैसे करते हैं। सो, मैं बस यही एक अनाउंसमेंट आप लोगों के लिए लेके आई थी। होप सो आप लोगों को इससे कुछ हेल्प मिलेगी। So bye, take care.